नमस्कार, मैं हूं शशि, संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं। Jharkhand पारा शिक्षक वेतन मांग की मांग को लेकर सड़क पर उतरे। Ranchi में पारा शिक्षकों का सीएम आवास के सामने प्रदर्शन हुआ है। वेतन मान की मांग को लेकर पारा शिक्षक सीएम आवास घेरने के लिए राजधानी की सड़क पर उतरे। सरकार पर वादा खिलाफी का आरोप लगाते हुए उन्होंने जमकर नारेबाजी की है। एक ओर जहां राज्य सरकार सहायक अध्यापक नियुक्ति में टेट पास सफल अभ्यर्थियों के लिए सीटें आरक्षित कर शिक्षकों का नियमित नियुक्ति करने की तैयारी में है, वहीं दूसरी ओर टेट पास सहायक अध्यापक वेतन मांग की मांग को लेकर आंदोलन कर रहे हैं। बता दें, वेतन मांग की मांग को लेकर राज्य भर के पारा शिक्षकों जो सहायक अध्यापक के रूप में जाने जाते हैं, शनिवार को सीएम आवास का घेराव करने Ranchi पहुंचे। मोराबादी मैदान से सीएम आवास की ओर न्याय मार्च निकाला, लेकिन इन सहायक अध्यापकों को बीच में ही मोराबादी मुख्य सड़क पर पुलिस बैरिकेडिंग के समक्ष रोक दिया गया। इस दौरान सहायक अध्यापक पुलिस से बैरिकेडिंग हटाने की मांग करते रहे। टेट पास सहायक अध्यापक समन्वय समिति के बैनर तले सड़क पर उतरे ये पारा शिक्षक सरकार के विरुद्ध नारेबाजी की है। बाबूलाल मरांडी ने बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष का लिया चार्ज। बाबूलाल मरांडी ने Jharkhand बीजेपी की कमान संभाल ली है। शनिवार को सुबह 10 बजे बीजेपी प्रदेश कार्यालय पहुंचे। इस दौरान नवनियुक्त प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी का स्वागत किया गया। बता दें, जब बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष का पदभार लेने से पहले बाबूलाल मरांडी ने पगड़ी पहनी और दफ्तर में हवन किया। Jharkhand बीजेपी की कमान लेने के बाद अपने पदभार ग्रहण से पहले वो कुछ इसी अंदाज में नजर आए। इस मौके पर निवर्तमान प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने प्रदेश अध्यक्ष चैम्बर तक उन्हें ले जाकर चादर और पुष्प गुच्छा देकर स्वागत किया। भगवा रंग की पगड़ी पहने प्रदेश भाजपा अध्यक्ष की कुर्सी संभालने पहुंचे बाबूलाल मरांडी को बधाई देने के लिए कार्यकर्ताओं और नेताओं का तांता लगा रहा। बाबा धाम शीघ्र दर्शनम गेट में एक कूपन से कराता था दो लोगों की एंट्री। देवघर बाबा मंदिर के शीघ्र दर्शनम एंट्री गेट पर फ्लैप बैरियर के एक कर्मचारी द्वारा शीघ्र दर्शनम कूपन की कालेबाजारी करने का मामला सामने आया है। कुछ श्रद्धालुओं ने मंदिर कंट्रोल रूम में इसकी शिकायत भी की थी। बता दें, शीघ्र दर्शनम प्रभारी प्रकाश कुमार मिश्रा ने मामले को गंभीरता से लेते हुए उक्त कर्मचारी के क्रियाकलाप की निगरानी की तो संदेहास्पद पाया। इसके बाद उसे बुलाकर दंडाधिकारी की मौजूदगी में प्रशासनिक भवन में पूछताछ की गई। उसने बताया कि वह एक कार्ड पर दो से तीन श्रद्धालुओं को प्रवेश करा रहा था और एक्टिव कार्ड को अपने पास रख लेता था। इस कार्ड को बाद में अवैध तरीके से बेचता था। आरोपी की तलाशी लेने पर उसके पैकेट से छह कार्ड और जांघिया में रखे दस कार्ड बरामद किए गए। मामले में शीघ्र दर्शनम प्रभारी ने उक्त फ्लैप कर्मी बिहार के समस्तीपुर जिला अंतर्गत दलसिंहसराय थाना क्षेत्र के बबैया हरलाल गांव निवासी भैरव लाल शाह के खिलाफ बाबा मंदिर थाने में प्राथमिकी दर्ज कराई है।
कृषि मंत्री की पहल, जनसेवकों की हड़ताल समाप्त। सड़सठ दिन से चल रहा जनसेवकों का आंदोलन शुक्रवार रात समाप्त हो गया है। कृषि मंत्री बादल पत्रलेख से वार्ता के बाद Jharkhand राज्य जनसेवक संघ ने हड़ताल समाप्त करने की घोषणा कर दी है। बता दें, Jharkhand में कृषि जनसेवक की सड़सठ दिन पुरानी हड़ताल शुक्रवार रात समाप्त हो गई। कृषि मंत्री बादल पत्रलेख के साथ Jharkhand राज्य जनसेवक संघ के प्रतिनिधिमंडल की वार्ता के बाद हड़ताल समाप्त करने की घोषणा की गई। जनसेवक संघ की सदस्य अनामिका सिंह ने बताया है कि नेपाल हाउस सचिवालय के कृषि मंत्री कक्ष में हुए Jharkhand राज्य जनसेवक संघ और कृषि विभाग के बीच हुई वार्ता में कृषि मंत्री ने जनसेवक संवर्ग का ग्रेड पे पहले की तरह यथावत रखने का आश्वासन दिया है। इसके अलावा अन्य दस सूत्री मांगों की पूर्ति पर भी कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने विभाग के स्तर से शीघ्र पहल शुरू करने का आश्वासन दिया है। जमशेदपुर एमजीएम अस्पताल में शॉर्ट सर्किट से लगी भीषण आग। जमशेदपुर के एमजीएम अस्पताल के इमरजेंसी वार्ड में डॉक्टर के चैम्बर में लगे विंडो एसी में शुक्रवार की रात आठ बजे शॉर्ट सर्किट से आग लग गई। इससे अफरा तफरी मच गई। अस्पताल में लगे फायर एक्सटिंग्विशर से किसी तरह आग पर काबू पाया गया। बता दें, फायर एक्सटिंग्विशर चलाने के कारण इमरजेंसी में धुआं भर गया। इससे मरीजों को भी काफ़ी परेशानी हुई है। धुएं के कारण उन्हें सांस लेने में परेशानी हो रही थी। आग लगने पर चैम्बर में बैठे डॉक्टर और नर्स जान बचाकर निकल भागे। इसके बाद अस्पताल के बिजली मिस्त्री को सूचित की गई। टल गया बालासोर जैसा हादसा, दो लोको पायलट और एक गार्ड सस्पेंड। उड़ीसा के बालासोर में हुए रेल हादसा का मामला शांत भी नहीं हुआ था कि खड़गपुर रेल मंडल में गुरुवार की रात बड़ा रेल हादसा टल गया है। बता दें, पासकुड़ा रेलवे स्टेशन पर हावड़ा अहमदाबाद सुपरफास्ट एक्सप्रेस लाल सिग्नल को पार कर आगे निकल गई। घटना रात एक बजे की बताई जा रही है। रेलवे ने रात में ही ट्रेन के मुख्य लोको पायलट आर खलखो और सहायक लोको पायलट ए के दास और गार्ड राजन कुमार को सस्पेंड कर दिया है। दोनों लोको पायलट चक्रधरपुर रेल मंडल में पदस्थापित हैं। Jharkhand में मानसून की बेरुखी, अठहत्तर प्रतिशत बारिश कम। बीते साल सूखा झेल चुके किसान इस बार भी मानसून की बेरुखी से चिंतित हैं। बारिश के इंतजार में पहले बिचड़ा लगाने में देरी हुई, बड़ी मुश्किल से बिचड़े लगे भी तो पानी के अभाव में सूख रहे हैं। बता दें, राज्य में मानसून की स्थिति यह है कि आधा जुलाई बीत चुका है, पर राज्य में अभी भी सामान्य से अठहत्तर फीसदी कम बारिश हुई है। नतीजतन धान की रोपनी भी लक्ष्य का मात्र आठ फीसदी हुई है। सात जिलों में रोपनी का प्रतिशत भी जीरो है। कृषि विभाग के अनुसार राज्य में 18 लाख हेक्टेयर में धान लगाने का लक्ष्य है। इसके विरुद्ध 13 जुलाई तक महज एक लाख सैंतालीस हजार हेक्टेयर में धान रोपनी हुई है, यानी अब तक महज आठ पॉइंट एक नौ प्रतिशत ही रोपनी हुई है।
तार पर कपड़ा डालते समय फैला करंट, मां बेटी की मौत। जमशेदपुर के मुसाबनी थाना क्षेत्र के सिपाही लाइन में बिजली के तार की चपेट में आने से मां बेटी की मौत हो गई। मृतक मां पैंसठ वर्षीय बासो सोरेन और बेटी पैंतीस वर्षीय मालती सोरेन है। घटना के बाद शवों को देखने के लिए मौके पर लोगों की भीड़ जुट गई है। घटना को लेकर बताया जा रहा है कि शनिवार सुबह छह बजे मां बासो सोरेन स्नान करने के बाद घर के बाहर कपड़ों को सुखाने के लिए डालने लगी। महिला तार पर गीले कपड़े डाल रही थी। अचानक तार में करंट आ गया। करंट लगने से महिला छटपटाने लगी। मां को तड़पता देख बचाने के लिए बेटी मालती सोरेन गई। करंट ने उसे भी अपने आगोश में ले लिया। थोड़ी ही देर में दोनों मां बेटी की मौत घटनास्थल पर ही हो गई है। रघुवर दास ने कहा, हम डरने वाले नहीं, जनता हिसाब करेगी। तेरह जुलाई को बीजेपी नेताओं पर हुए लाठीचार्ज की जांच करने पहुंची टीम ने इसे राज्य प्रायोजित हिंसा करार दिया है। टीम के संयोजक रघुवर दास ने कहा है कि बिहार की सरकार ने रैली को कुचलने का काम किया। पटना में प्रेस कॉन्फ्रेंस में रघुवर दास ने कहा है कि केंद्रीय नेतृत्व ने लाठीचार्ज को गंभीरता से लिया है। हमने मौके पर जाकर लोगों से बात की। हमारे एक हजार कार्यकर्ताओं को चोट लगी है, इनमें से तीन सौ को गंभीर चोट आई है। जांच टीम को जितनी जानकारी मिली है उसके आधार पर हम कह सकते हैं कि ये राज्य प्रायोजित हिंसा है। सीएम नीतीश और डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने क्रूरता पूर्वक लाठीचार्ज करवाया है। हम मामले की न्यायिक जांच की मांग करते हैं। भाजपा के नेता जनहित के मुद्दे पर शांति मार्च निकाल रहे थे। सरकार ने सोची समझी साजिश के तहत मारपीट की है। मेडिकल की 15 प्रतिशत सीटों के लिए 20 जुलाई से काउंसलिंग शुरू। मेडिकल काउंसलिंग कमेटी ने यूजी नीट 2023 के सफल अभ्यर्थियों के लिए ऑल इंडिया मेडिकल कॉलेजों की 15 फीसदी सीटों पर ऑनलाइन काउंसलिंग की घोषणा कर दी है। काउंसलिंग 20 जुलाई से शुरू होगी। इस वर्ष काउंसलिंग की प्रक्रिया चार चरण में होगी। विद्यार्थी एम्स, जिपमेर, डीम्ड और सेंट्रल यूनिवर्सिटी में एमबीबीएस, बीडीएस और बीएससी नर्सिंग की सीटें हासिल कर सकते हैं। हुनरमंद बन रहे झारखंड के युवा। आज विश्व युवा कौशल दिवस है। थीम है परिवर्तनकारी भविष्य के लिए शिक्षकों, प्रशिक्षकों और युवाओं को कुशल बनाना। युवाओं को हुनरबाज बनाने के लिए संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 15 जुलाई 2015 से विश्व युवा कौशल दिवस मनाने की घोषणा की। इसके बाद से युवाओं को स्किल डेवलपमेंट यानी प्रशिक्षण से हुनरमंद बनाने की कोशिश की जा रही है। राजधानी में भी युवाओं को हुनरमंद बनाने की कोशिश की जा रही है। युवा मुश्किलों का सामना कर बेहतर भविष्य गढ़ने में जुटे हुए हैं, रोजगार भी हासिल कर रहे हैं। बता दें, रांची की जसमती कुमारी के पिता निजी संस्थान में काम करते हैं। बड़ी मुश्किल से परिवार का खर्च उठा पाते थे। इस कारण मैट्रिक की पढ़ाई के बाद पढ़ाई छोड़नी पड़ी। फिर भी परिवार की मदद के लिए नौकरी प्राथमिकता में शामिल रही है।
Jharkhand में अब तक नहीं बना पेशा कानून। Jharkhand में अब तक पेशा कानून नहीं बना है। पेशा एक्ट उन्नीस सौ छियानवे में जनजातीय बहुल राज्यों को इससे संबंधित कानून बनाना है। Jharkhand और उड़ीसा में अब तक यह कानून नहीं बना है। इस पर भारत सरकार ने नाराजगी जताई है। भारत सरकार के पंचायती राज विभाग के सचिव ने राज्य सरकार को कहा है कि अगर कानून नहीं बना तो केंद्र आर्थिक सहयोग रोक सकती है। पेशा एक्ट के तहत लागू प्रावधानों को पूरा करने के लिए केंद्र सरकार आर्थिक सहयोग करती है। इसके लिए सभी राज्यों का अपना अपना कानून होना जरूरी है। बता दें, वित्त आयोग का पैसा लेने के लिए राज्यों को पेशा कानून लागू करना जरूरी है। Jharkhand में पांचवी अनुसूची में सोलह जिले आते हैं। राज्य को वित्त आयोग से करीब तेरह सौ से लेकर चौदह सौ करोड़ रुपए मिलते हैं। पेशा कानून ग्राम सभा को सशक्त करने के लिए है। इसके तहत जमीन हस्तांतरण सहित कई तरह के अधिकार ग्राम सभा को देने होंगे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स पर अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.